आज बजाज आटो इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट टू विलर और दुनिया की नमबर वन थ्री विलर कमपनी है। सालों तक इस कमपनी ने इंडियन टू विलर मार्केट पर राज किया है। लेकिन एक दौर ऐसा भी था जब कमपनी के बंध होने की नौबात आ गई थी। तब जापान के कावासाकी मोटर्स की केवी हंड्रेट और कैलिबर जैसी बाइक्स ने बजाज को डूबने से बचा लिया था। लेकिन आगे चल कर ऐसा क्या हुआ कि बजाज ने कावासाकी का साथ छोड़ कर आश्ट्रिया की केट्यम में अपने दिल्चस्पी दिखानी शुरू कर दी। क्या कावासाकी ने बजाज को धोखा दिया था। इन सब सवालों के जवाब के साथ ही आज हम बजाज आटो की पूरी जर्नी डीटेल में जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों कहानी की शुरुवात होती है 1889 में जब राजस्थान के एक छोटे से गाउं में एक गरीब मारवाडी के घर जमनालाल बजाज का जन्म हुआ। और सिर्फ फाइव यर्स की एज में ही एक राजस्थानी बिजनसमैन बजचराज बजाज ने उन्हें अपने ग्रैंट सन के रूप में गोद ले लिया। अंग्रेजों के साथ उनके काफी अच्छे रिलेशन्स थे और वो महराष्टर में राकर कॉटन ट्रेडिंग का बिजनस किया करते थे। केवल चार साल के फार्मल एजूकेशन के बाद ही जमना लाल भी इसी बिजनस से जुड़ गये और बिजनस के तोर तरीके सीखने लगे। समानों का इस्तमाल करें। गाधी जी के कहने पर उन्होंने 1931 में यूपी के लखीमपूर खीरी में हिंदुस्तान शुगरमिल की शुरुवात की जो आज बजाज हिंदुस्तान लिमिटेट के नाम से जाना जाता है। और एशिया का सबसे बड़ा शुगरमिल है। जमना लाल जी जब गाधी जी के साथ फ्रीडम मूमेंट में काफी बिजी रहने लगे तो बिजनस को उनके बड़े बेटे कमल नयन बजाज समालने लगे जो कैंब्रिज से अपनी पढ़ाई पूरी करके वापस आये थे। और बिजनस समालते ही उसको स्कूटर्स, थ्री सिमेंट, स्टील और इलेक्टिकल अप्लाइंस जैसे कई अलग-अलग सेक्टर्स में डाइवर्सिफाई करना शुरू कर दिये। और ना ही रिशर्च और डेवलेप्मेंट की सुविधाएं। और साथ ही गौर्मेंट की तरफ से इतनी पावंदिया थी कि कोई भी विदेशी कमपनी इंडिया में अपना बिजनस नहीं कर सकता था। इसलिए कमल ने यान बजाज येरोपियन कंट्री से टू विलर्स और इंपोर्ट करके बेजने लगे। फिर साल आया 1959 जब उन्हें गौर्मेंट से प्रोडक्शन का भी लाइसेंस मिल गया। और अगले ही साल कमपनी को बजाज आटो के नाम से एक पबलिक लिम्टेट कमपनी बना दी गई। लेकिन अब मुश्किल तो ये था कि आखिर प्रो इसे लोगों का काफी अच्छा रिस्पॉंस मिलने लगा। और फिर 1965 में कमल नयान बजाज ने अपने बिजनस की सारी जिमेदारी अपने बेटे राहुल बजाज को सौंप ती जो हारवर्ड बिजनस स्कूल से MBA की पढ़ाई कम्प्लीट करके वापस आये थे। राहुल ब बजाज को अपना अस्तित्तो बचाने के लिए खुद का एक टू विलर बनाने की मजबूरी थी। पूरी टीम ने दिन रात मेहनत की। और 1972 में वेस्पा से ही इंस्पाइट एक स्कूटर बजाज जेतक को मार्केट में उतारा गया। एपी आई लेंबरेटा के बाद बज बजाज चेतक भारत में बना दूसरा स्कूटर था और अगर आपका जन्म 90 के दशक या उससे पहले हुआ है तो आप बजाज चेतक स्कूटर के बारे में जरूर जानते होंगे। और आपने भले ही इस स्कूटर को चलाया हो या नहीं लेकिन इसके फेमस जिंगल हमारा बजाज हमारा बजाज किट में एंट्री ले पाएंगे और गॉर्मेंट के इस मूव ने उनको एंट्री लेने का एक मौका दे दिया। होंडा मोटर्स ने भी जब इंडिया आने में अपनी दिल्चस्पी दिखाई तो 100 से भी ज्यादा एप्लिकेशन्स उनके पास पहुंच गये। जिनमें से हो कोटर का जो बिजनस होता है वो काइनेटी को दे देता है। बस अब यहीं से शुरुवात थी बजाज के बुरे दिनों के। अब बजाज आटो के अंत को देखने लगे थे। राहुल बजाज ने जिस बजाज आटो को 7.5 करोड से 12,000 करोड की कमपनी बनाया था। उस कमपनी को अपने आखों के सामने बरबाद होते हुए देख रहे थे। लेकिन उनके पास कोई आप्शन नहीं था। होंडा, या बजाज के बड़े बेटे राजियू बजाज जिन्नोंने 1988 में मेकेनिकल इंजिनरिंग में अपनी डिग्री हासिल की थी। उनकी सोच अपनी पितार से बिल्कुल अलग थी। जिसकी वजह से उनके बीच का अभी मध्वेद भी थे। लेकिन अभी प्रायार्टी थी बजा में लॉंच किया गया और साथ ही अफरिका, नाइजिरिया, मैक्सिको, लेटिन अमेरिका और फिलिपिन जैसे देशों में इसको एक्सपोर्ट भी किया जाने लागा। बॉक्सर बाइक तो अफरिका की लार्जेस्ट सेलिंग बाइक बन गई और कावासा की बजाज कैलिब लाइट वेट कम्यूटर बाइक बना रही थी, लेकिन लोगों की फाइनेंसियल कंडिशन अब पहले से बहतर हुई थी, जिसे उनकी पर्चेजिंग पावर में भी इजाफा हुआ था। और इनी सभी बातों को ध्यान में रखकर, बजाज की रिसर्च एंड डेवलेप्मे और मस्कुलर स्टाइलिंग के साथ पलसर एक प्रीमियम बाइक थी, साथ ही डिस्क प्रेक और साइड इस्टेंड इंडिकेटर इसे दूसरी बाइक से अलग बनाते थे। राजिव बजाज की डिफरेंट स्ट्रेजी काम कर गई और पलसर बाइक ने मार्केट में ऐसी धू निश्चित रुप से कावसाकी के साथ बजाज के लिए एक जीवन दान से कम नहीं था। उनके रिष्टे पलसर के लांच के बाद भी मजबूर बने रहे। और 2009 में कावसाकी ने अपनी प्रीमियम बाइक के सेल्स और सर्विस के लिए भी बजाज के साथ एक डील साइन कि और उनके प्रीमियम डीलर्शिप के जरिये अपनी निंजा जैसे स्पोर्ट्स बाइक को सेल करने लगे। हाला कि राजीव बजाज के मन में एक खसक जरूर थी कि आखिर उनके पास फास्ट स्पोर्ट्स बाइक बनाने की टेक्नालोजी क्यो नहीं है। उसी दोरान उन्हे की एक फेमस मोटर कंपनी केटियम काफी बुरे दर से गुजर रही है और बैंकरप्सी की कगार पर है। केटियम एक बड़ा नाम था और उसकी टेकनालोजी राजीव बजाज के सपने को हकीकत में बदल सकती थी। बजाज ने फॉरन केटियम के 14.5% परसेंटी स्टेक पर गई। बजाज आटो ने केटियम की मदद से अपने पॉलसर ब्रेंट को अप्ग्रेट करके पॉलसर एनेस और आरस सिरीज को लॉंच किया जिसका आज यूथ में जेवरदस्त ग्रेज है। दरसल आस्ट्रिया में केटियम बाइक्स की मैनुफेक्ट्रिंग कोस्ट काफी अधिक थी। इसलिए उनकी बाइक्स काफी महगी हुआ करती थी। लेकिन जब उसका प्रोड़क्शन बजाज ने इंडिया में शुरू किया तो प्रोड़क्शन कोस्ट में लध्वत 30% के गिरावर डाग दी। और जब 2012 में एक अफोर्डेबल प्राइस के साथ के साथ के कावसाकी और केटियम दोनों एक ही सेग्मेंट में बाइक्स का प्रोड़क्शन करती थी। और इंडिया में केटियम बाइक्स का रेट नीचे आने से कावसाकी की सेल्स पर काफी असर पढ़ने लगा। हाला कि आफिशली तो इस बात को कहीं कहा नहीं गया। लेकिन कुछ इस रिपोर्ट्स की अगर माने तो बजाज और कावसाकी के बीच मार्केटिंग और ब्रैंडिंग को लेकर कुछ डिस्प्यूट काफी दिनों से चला था। और बजाज के मुश्किल दिनों में भी कावसाकी ने अपने स्पोर्स बाइक की टेकनोलोजी भी शेयर नहीं खुश नहीं था। कावसाकी को बजाज से अलग होने का अंदेशा पहले से ही था। इसलिए 2010 में कावसाकी ने महराष्ट के पूने में इंडिया कावसाकी मोटर्स के नाम से अपना एक प्रोडरक्शन यूनिट सेटप करके अपने सप्लाई चेन को भी मजबूत करना शु कवर से लेकर पल्सर जैसी परफार्मिंस बाइक और डोमिनार और ड्यूक जैसी शांदार स्पोर्स बाइक बजाज के पोर्टफोलियो में मौजूद हैं। और अगर थ्री विलर की बात करें तो हमारे दिमाग में सिर्फ बजाज आटो रिक्षा का ही ख्याल आता है। 2017 मे ही बजाज ने यूके की ट्रैंफ मोटर साइकल के साथ मिड़ साइज बाइक के प्रोटर्ट्सन और सेल्स के लिए भी एक ग्लोबल पार्टनर्शिप किया था। जिसके तहत उन्होंने अभी जल्दी ही जून 23 में स्पीड 400 और स्क्रैंबलर 400 एक्स बाइक को लांच किया ह आज बजाज आटो की टू विलर्स और थ्री विलर्स दुनिया के 70 अलग-अलग देशों में मौझूद हैं और यही वज़ा है कि उनके कुल रिवेन्यू का 50% हिस्सा एक्सपोर्ट से ही आता है और आप जानकर हैरान होंगे कि दिसंबर 20 में बजाज आटो का मार्केट था जिससे यह दुनिया की most valuable टू विलर कमपनी बन गई थी तो दोस्तों उम्मीद है कि बजाज आटो की यह सकसे जरनी भी आपको पसंद आई होगी थैंक्स फर वाचिंग